देखिए क्या कर रहा है कि दो गेंड एक बक्से से बिना प्रतिस्थापित कि ये निकाली जाती हैं बॉक्स में दस काली और आठ लाल गेंड है तो प्रैक्टिया ग्यात करना है इनकी देखिए यहाँ पर दिया हुआ है काली गेंदों की संख्या कितनी है काली गेंदों की संख्या काली गेंदों की संख्या दस है ठीक है और फिर क्या है लाल गेंदों की संख्या लाल गेंदों की संख्या आठ लाल गेंदों की संख्या तो कुल गेंदों की संख्या क्या हो जा 18 चलिए हमें पहले में क्या कराना एकि दोनों गेंद लाल होने की पहले निक़ता निकाले है तो हम लोग पहली गेंद लौल है इसके संख्या अठी यहां से इसकी प्राइकता जाएगे अच्छा दूसरी गेंद लाल है इसकी क्या प्राइकता होगी तो देखिए टोटल आठ गेंद लाल ती यह कम हो जाएगी ना अब साथ और बटा में कुल गेंदों की संख्या भी कम कर दो 17 तो यहां पर हमने लिख सकते हैं कि दोनों गेंद लाल है इसकी प्राइकता होगी चार बटा नौ और गुना में साथ बटा में 17 यह न हो जाएगा तो यहां पर हमें गुना कर लेना होगा प्रतिस्थापन राउग कर दोगे तो वहां पे अपको द्यान देना होगा थीक है यह प्रतिस्थापन इलाउग कर दोगा यह तब बिना प्रतिस्थापित किये कह रहा है और आपके इंगलिस में यह जो कोशन दिया है उसमें कह रहा है कि प्रतिस्थापित किये प्रतिस्थापित कर निकाली जाती है निकि एक उनिकाले जाएगे तो फिर उसको रख दी जाएगी फिर दूसरी निकाली जाएगी तो उस है इसकी प्राइक्ता हो जाएगी वही आठ बटा में अठारा चार बटा नो हो जाएगा और दूसरी गेंद भी लाल है इसकी क्या प्राइक्ता होगी दूसरी गेंद लाल है इसकी क्या प्राइक्ता होगी तो यहां पर हो जाएगा उसका भी आठ बटा में अठारा कर तो दोनों गेंद लाल है इसकी क्या प्राइक्ता हो जाएगी? दोनों गेंद लाल है इसकी क्या प्राइक्ता हो जाएगी? तो चार बटनो और गुना में चार बटनो तो अगर प्रतिस्थापन एलाउ है तो ये हो जाएगा और नहीं है तो ये हो जाएगा तापके बुक में जो एंसर दिया है ना वहापे प्रतिस्थापित किया जाता एक बॉक्स से प्रतिस्थापित कर निकाली जाती है ठीक है तो आपका यही हो जाएगा आप इसी को बनाओ इलाव कर गहीं बनाओ ठीक है क्योंकि इंगलिस वाले में सही दिया और एंसर भी उसी के हिसाब से दिया हुए पहली काली